नमस्कार, मैं doctor Gajendra Gupta BBD government college Chimanpura Shahpura से बोल रहा हूँ। छात्रों, आज का ये जो वीडियो लेक्चर है बीएससी पार्ट सेकंड के बच्चों के लिए है और अपन पेपर थर्ड इलेक्ट्रॉनिक्स इसमें पढ़ रहे हैं। इसी के अंतर्गत यूनिट थर्ड है अपने पास, उसको आज अपन स्टार्ट कर रहे हैं जो कि ट्रांजिस्टर से संबंधित है। सबसे पहले अपन जो काम ले रहे हैं इसमें टॉपिक में, वो एच प्राचालों के उपयोग से ट्रांजिस्टर परिवर्त का विश्लेषण करेंगे अपन, मतलब analysis of a transistor amplifier using the H parameters. H parameters का मतलब छात्रों हाइब्रिड पैरामीटर है, जिसको हिंदी में अपन संकर प्राचार के नाम से जानते हैं। और जब अपन ने यूनिट फर्स्ट की स्टडी की थी उसमें मैंने ये बताया था कि जेड, वाई और एच प्राचाल क्या होते हैं। तो वहाँ जो अपन ने एच प्राचाल के समीकरण निकाले थे, उन्हीं समीकरणों में से कुछ समीकरणों को अपने काम में लेने हैं और वो वहाँ से अपन इसको सीधे उठाएंगे, काम करेंगे इसमें। यहाँ सबसे पहले एक सर्किट बनाया गया है, चतुर्थ टर्मिनल जाल का सर्किट है, जो कि चित्र एक के अंदर देख रहे हैं अपन। इसमें I one और आई टू धाराएँ, I one left hand side से जा रही है, I two right hand side से है, और संकेत वोल्टता अपन ने वी एस लगा रखी है और निवेशी परिपथ में ही अपन ने जनित प्रतिरोध लगा रखा है, जिसको अपन ने आर एस से बताया है। इनपुट जो वोल्टेज है वो वी वन है और जो निवेशी प्रतिबाधा जो लग रही है इस सर्किट के अंदर, माना कि उसकी वैल्यू जो है जेड आई है, आई फॉर इनपुट, इनपुट का मतलब निवेशी। इसी तरह आउटपुट रेजिस्टेंस, आउटपुट सर्किट को देखें अपन तो लोड रेजिस्टेंस लगाया गया है, जिसको कि जेड एल से बता रहे हैं अपन, और आउटपुट वोल्टेज वी टू है, और इसमें जो अपने पास आउटपुट इम्पीडेंस है प्रतिबाधा, उसको अपन जेड जीरो से बता रहे हैं यहाँ पे। तो अपन ये कह सकते हैं यहाँ पे कि जो ट्रांजिस्टर है वो चतुर् चतुर्थ टर्मिनल जाल की तरह कार्य करता है। ये एक धारा प्रवाहित युक्ति होती है, अपन जानते हैं ट्रांजिस्टर धारा प्रवाहित युक्ति है, धारा से कंट्रोल कर सकते हैं इसको। जैसे कि चित्र एक में ट्रांजिस्टर के मूल प्रवर्धक परिपथ को यहाँ बताया गया है और चित्र एक के तुल्य परिपथों को अपन चित्र दो और तीन में बता रहे हैं। चित्र दो भी एक का तुल्य परिपथ है बच्चों, और चित्र तीन भी एक का ही तुल्य परिपथ है। दोनों में अंतर इतना है कि जो चित्र एक है वो वोल्टा स्रोत के रूप में है तुल्य परिपथ, और जो चित्र तीन है वो धारा स्रोत के रूप में तुल्य परिपथ है। तुल्य परिपथ कैसे बनाए जाते हैं अपन पहले ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपको नहीं है, अगर आप ध्यान नहीं आ रहा है तो आप जो चैप्टर फर्स्ट है उसकी जो वीडियो है चार टर्मिनल जाल के तुल्य परिपथ, उसको देखिए, उससे आपको समझ में आ जाएगा। तो ये तुल्य परिपथ बताया है और इस तुल्य परिपथ के अंदर इनको अपन चित्र दो और चित्र तीन को अपन काम में लेंगे और इनसे कुछ इक्वेशंस निकालेंगे और फिर एच प्रचाल के को काम में लेते हुए ये जो ट्रांजिस्टर प्रवर्धक की तरह काम करता है उसका अपन विश्लेषण करेंगे। विश्लेषण का मतलब ये है छात्रों, सबसे पहले अपन इसमें करंट गेन निकालेंगे। करंट गेन को अपन करंट एम्पलीफिकेशन भी कहते हैं और हिंदी में इसको धारा लाभ कहते हैं, और सिंबल ही ए आई से बताते हैं, आई फॉर इनपुट। जो सबस्क्रिप्ट लगा हुआ है यहाँ पे वो आई जो है इनपुट को बताता है, जो कि धारा लाभ को बताता है।
धारा लाभ जो होता है उसको अपन जो डेफिनेशन है उसको कहते हैं कि निर्गत धारा अपॉन निवेशी धारा के अनुपात को अपन धारा लाभ कहते हैं और इसको अपन I two upon I one के द्वारा बताते हैं। चित्र दो में किरचॉफ के धारा नियम को अगर काम में लें, जो एच प्रचाल अपन निकाले थे चैप्टर फर्स्ट के अंदर, उसके अनुसार अपन जानते हैं कि समीकरण आई टू का मान H F I one plus H O V two के बराबर होता है। एफ फॉरवर्ड को बताता है और ओ फोर जो है आउटपुट को बताता है यहाँ पे। लेकिन अपन ये भी जानते हैं कि जो निवेश जो we to है उसका मान minus I two Z L के द्वारा बताया जाएगा। तो यहाँ पे आई टू की वैल्यू रख दें और उससे अपन I two upon I one की वैल्यू निकालें और ये I two upon I one की वैल्यू ऊपर जो समीकरण फर्स्ट है धारा लाभ की उसके अंदर रख दें तो अपने को समीकरण सेकंड आती है जो कि धारा लाभ की समीकरण है और एच प्रचाल के रूप में आ रही है ये। यह देखिए आप सेकंड को कि H F upon one plus H O into Z L के द्वारा बताएं। इसी तरह दूसरी चीज़ इसमें जो निकाल रहे हैं अपना प्रवर्धन में छात्रों, वो है अपने पास इनपुट इम्पीडेंस, जिसको कि अपन जेड आई से बता रहे हैं और हिंदी में इसको निवेशी प्रतिबाधा कहते हैं। निवेशी प्रतिबाधा का मतलब अपन जानते हैं कि input voltage upon input current, इसलिए समीकरण तीन के द्वारा जो निवेशी प्रतिबाधा है उसको Z I is equal to V one upon I one के द्वारा अपन बता सकते हैं। चित्र जो दो है, जो सर्किट बनाया है उसके अंदर अपन जो निवेशी परिपथ है उस निवेश परिपथ को देखोगे आप तो उसमें अपन ये समीकरण चार प्राप्त करते हैं, जो कि we one जो वोल्टेज है टोटल वोल्टेज, वो voltage voltage H I I one plus H R V two के बराबर, योग के बराबर है। तो ये समीकरण चार, ये जो समीकरण तीन व चार को अगर काम में लें अपन तो जेड आई का मान जो है, मतलब समीकरण चार की वैल्यू समीकरण तीन में रख दें तो अपन को ये समीकरण जेड आई मिलती है। और इसी इक्वेशन के अंदर अपन अगर V two is equal to minus I two Z L का मान और ए आई जो है, जो धारा लाभ है उसका मान I two upon I one होता है, इन वैल्यूज़ को अगर काम में लें तो जेड आई की वैल्यू अपने पास निकाल सकते हैं अपन, और ये जेड आई की वैल्यू आएगी अपने पास H I minus H R H I Z L के द्वारा बताई जाएगी और समीकरण दो से ए आई का मान रख देंगे अपन तो समीकरण पाँच अपने को मिलती है। तो ये समीकरण पाँच निवेशी प्रतिबाधा को बताती है। इसमें ये अपन कहते हैं कि एच आर और एच एफ का मान बहुत छोटा होता है, इसलिए इसको अगर अल्प होने की वजह से इसको जीरो कर दें तो जेड आई का मान एच आई के बराबर आ जाता है। तो ये निवेशी प्रतिबाधा निकाली है अपन ने इस प्रवर्धन सर्किट में जो Transistor का है। इसी तरह वोल्टा प्रवर्धन, वोल्टेज एम्पलीफिकेशन क्या होता है, जिसको अपन वोल्टेज गेन भी बोलते हैं। वोल्टा प्रवर्धन या जो वोल्टा लाभ है उसको अपन ए वी से बताते हैं और ये उसका मान होता है निर्गत वोल्टा अपन निवेशी वोल्टा के अनुपात को अपन वोल्टा लाभ कहते हैं।
निर्गत वोल्टता अपन पता है अपने को V2 है और निवेशी वोल्टता अपने को पता है V1 है, तो इसलिए ए वी का मान V2 upon V one के द्वारा लिख सकते हैं। लेकिन V2 का मान अपन जानते हैं छात्रों minus I two Z L होता है, इसलिए यह मान अगर यूजिंग इक्वेशन एक को काम में लें तो यहाँ आई टू की जगह अपन ए आई I one भी लिख सकते हैं। इस वजह से ए वी का जो मान यहाँ आएगा अपने पास, अगर ये we to का मान ऊपर रख दिया जाए समीकरण में तो समीकरण सात मिलती है, जिसको कि आगे आगे भी अपन को कई जगह काम में लेनी है। इक्वेशन तीन को लेकर समीकरण सात में प्राप्त कर लिया अपन ने। उपरोक्त समीकरण में ए आई तथा जेड आई का मान जो अपन ने पहले निकाल चुके हैं, उनसे वैल्यू जो समीकरण दो और पाँच हैं, इन समीकरण दो और पाँच से ए आई और जेड आई का मान अपन समीकरण या ऊपर वाली समीकरण में रखेंगे तो उस केस के अंदर रखने के बाद <clears throat> देखो छात्रों इसको सॉल्व किया गया है और सॉल्व करके समीकरण आठ मिलती है अपने को कि A V is equal to minus H F Z L upon H I plus del delta H into Z L. जो डेल्टा एच है ये शॉर्ट फॉर्म के रूप में बताया है कि डेल्टा एच का मान जो है H I H O minus H R H F के द्वारा अपन जो है इसको डिफाइन कर सकते हैं। तो यहाँ ये अपने पास जो समीकरण आठ आई है छात्रों, ए वी मतलब वोल्टा प्रवर्धन या वोल्टा लाभ के समीकरण को बता रहे हैं। यहाँ चूँकि अपन बता दें कि डेल्टा एच जेड एल का मान एच आई की तुलना में बहुत छोटा होता है, इस वजह से अगर इसको नेगलेक्ट कर सकें अपन तो नेगलेक्ट करने पे ए वी का मान अपने पास minus H F Z L upon H I के द्वारा बताया जाएगा, जो कि समीकरण नौ के द्वारा अपन बताते हैं। तो इस तरह से अपन ने क्या निकाल लिया, वोल्टा लाभ निकाल लिया। जब वोल्टा लाभ निकल के आ गया तो अपन अब निर्गम प्रतिबाधा या जिसको अपन आउटपुट इम्पीडेंस कहते हैं उसकी वैल्यूज़ भी निकाल सकते हैं। निर्गम प्रतिबाधा को ज्ञात करने के लिए जो चित्र दो में, अगर चित्र दो में जो स्रोत वोल्टता वी एस को शून्य तथा लोड प्रतिबाधा जो जेड एल वोल्टता को जनित we to से विस्थापित करते हैं, इस अवस्था में अपने को समीकरण दस प्राप्त होती है कि output voltage output impedance is equal to output voltage upon output current. तो V two upon I two के द्वारा पता लिख सकते हैं अपन, और एच प्रचाल से अपन आई टू की वैल्यू जानते हैं। अब निर्गम प्रतिबाधा निकालने के लिए V S is equal to zero किया, करने पे जो निवेशी प्रतिबाधा में अगर इक्वेशन देखो आप उसमें चित्र दो की, तो उससे अपने को R S I one plus H I I one plus H R V two मिल जाता है, which will be equal to zero, और इससे I one की वैल्यू निकाल सकते हैं जो कि समीकरण ग्यारह के द्वारा बताई जाएगी। I one का मान समी I one का मान आई टू समीकरण में अगर रखें ऊपर तो अपने पास आई टू की वैल्यू आ जाएगी जो कि समीकरण बारह से बताई जाएगी। समीकरण बारह व दस से दोनों को अगर काम में लें तो जेड ओ मतलब निर्गम प्रतिबाधा का मान निकाल सकते हैं, जिसकी value R S plus H I upon H O plus R S plus delta H के द्वारा समीकरण तेरह के द्वारा बता सकते हैं। तो इस तरह से निर्गम प्रतिबाधा निकाल ली।
अब जब अपने पास ये निर्गम भी निकाल ली, निवेशी भी निकाल ली, प्रतिबाधाएँ अपन ने वोल्टता लाभ भी निकाल लिए, अपन ने धारा लाभ भी निकाल लिए, तो अपन शक्ति लाभ निकाल सकते हैं। शक्ति लाभ जिसको कि अपन A P P for power, तो यहाँ पावर गेन जो निकाला गया है बच्चों, वो निर्गत प्रत्यावर्ती शक्ति अपो निवेशी प्रत्यावर्ती शक्ति के अनुपात को कहते हैं। निर्गत प्रत्यावर्ती जो शक्ति है उसका मान वी टू आई टू है, और जो निवेशी प्रत्यावर्ती शक्ति है उसको अपन वी वन आई वन से, क्योंकि जो शक्ति का फैक्टर है पी, उसको अपन जानते हैं कि वी इंटू आई के गुणनफल को शक्ति कहते हैं। परिमाण के रूप में समीकरण चौदह से बता सकते हैं। समीकरण सात से समीकरण चौदह में अगर उसका परिमाण का मान लिखा जाए तो अपन इस तरह से ए पी की वैल्यूज़ निकाल सकते हैं, और यहाँ पे अपन ए आई का मान और जेड आई की वैल्यू रख दें अपन इक्वेशन दो इक्वेशन पाँच को काम में लेके, जो राशियाँ कैंसिल होती है उसको कैंसिल कर दें तो अपने को समीकरण पंद्रह मिलती है, जो कि शक्ति लाभ के समीकरण कहलाती है। उपरोक्त समीकरण में आर एस को यहाँ पे नहीं लिया गया है छात्रों, अतः ए आई जो है आंतरिक लाभ व ए वी जो है आंतरिक वोल्टता लाभ कहलाते हैं। इस केस में यदि हम आर एस को साथ में लेवें तो उससे हम समग्र धारा लाभ और तथा समग्र वोल्टता लाभ अपने को मिलेगी। समग्र धारा लाभ कैसे मिलेगी? समग्र धारा लाभ में जब अपन यहाँ आर एस को ले रहे हैं, वी एस को ज़ीरो, ज़ीरो नहीं कर रहे हैं, उस केस के अंदर समग्र धारा लाभ को अपन ए I dash, थोड़ा सिंबल अलग कर दिया मैंने, इसको अपन आई टू अपन आई एस से बताते हैं, आई वन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, इससे अपने को समीकरण सिक्सटीन मिल जाती है। चित्र तीन के निवेशी परिपथ को देखें आप, जहां अपने को वोल्टता बराबर करनी है दो टर्मिनलों के बीच में, तो उससे अपनी ये उपरोक्त इक्वेशन जो है I one Z I equal to I S minus I one multiply by R S लिख सकते हैं, और इसको अगर सॉल्व करें अपन तो इससे <clears throat> ए I dash का मान अपने को निकल के I one upon I S की वैल्यू निकल जाती है। इस वैल्यू को अपन समीकरण सोलह में रखेंगे छात्रों तो उस अवस्था में ए I dash की वैल्यू आ जाती है, जो कि समीकरण सत्रह के द्वारा अपने को बताई गई है। अब इसमें आगे अपन जब आर एस को अगर यहाँ इन्फाइनाइट कर देंगे अपन, तो ए I dash का मान जो है ए आई के बराबर आ जाता है। समग्र वोल्टता लाभ ओवरऑल वोल्टेज गेन जो है कैसे निकाला जाए, उसको अपन ए वी डैश से बता रहे हैं। A V dash is equal to V two upon V S, और यहाँ वी वन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया तो इससे अपने को समीकरण अट्ठारह मिल जाती है। ये अपन पहले निकाल चुके हैं छात्रों कि V two upon V one का मान ए वी होता है, वोल्टता गेन जिसको कहते हैं अपन। चित्र दो के निवेशी परिपथ से अपन ये लिख सकते हैं equation R S plus Z I, I one is equal to V S, लेकिन अपन ये भी जानते हैं कि I one का मान V I upon Z I के द्वारा लिख सकते हैं, या इसको उल्टा भी देख सकते हैं कि Z I is equal to V V one upon I one होता है, इसलिए I one is equal to बच्चों V one upon Z I होगा। ये वैल्यू को काम में लें तो V one upon V S की वैल्यू निकल के आ जाती है, जो कि समीकरण उन्नीस से बताई जा रही है। समीकरण अट्ठारह व उन्नीस से ए वी डैश का मान निकाल सकते हैं, जो समीकरण बीस मिलती है। अगर समीकरण सात को इसमें काम में लें तो उस समीकरण सात से अपन जानते हैं कि A V is equal to minus A I Z L upon Z I के बराबर होता है, और इसको अगर समीकरण बीस में रखेंगे तो अपने को समीकरण इक्कीस मिल जाती है, जो कि समग्र वोल्टता लाभ के नाम से जानी जाती है। अगर अपन आर एस का मान जीरो कर दें, ए वी डैश का मान minus A I Z L upon Z I में अगर यहाँ आर एस का मान जीरो करके समीकरण सात को काम में लें तो अपन A V dash is equal to A V का मान टू कर सकते हैं। तो इस तरह से अपन ने देखा कि ये जो पूरा टॉपिक्स है, ये पूरा एक क्वेश्चन आता है इसमें, और जितने ये मैंने पॉइंट्स बताए हैं, चाहे वोल्टता धारा लाभ हो, चाहे पावर शक्ति का मान हो, चाहे समग्र धारा लाभ हो, और इस जो इनपुट इम्पिडेंस हो, चाहे आउटपुट इम्पिडेंस हो, ये सारी चीज़ें पूछी जाती है एग्ज़ाम के अंदर और कंप्लीट एक क्वेश्चन बनता है। आज के लिए इतना ही है। अगले वीडियो के अंदर आपको नेक्स्ट टॉपिक देखने को और सुनने को मिलेगा।